यह ग्रीन टेरो इसको लग रहा है जैसे मैं कुछ इसको खाने को दूद हूँ पर यहां पर तो काच बंद है यह देखो यह लग रही अच्छे कुछ मेरे से मांग रही शायद कहने के लिए ग्रीन टेरो यह देखो यह ब्लैक कलर की कितनी अच्छे मचली है सबसे अलग देखी मेरे को यहां पर जितनी मचली में से है चोटी सी पर है बहुत हो बहुत फास्ट हो कहां जी शुब भी आती यह रही इदर चोटी सी आए पर बहुत ही तेज है बहुत ही तेज है ब्लैक अब हम फिश एक्यूरियम में आ चुके हैं यहाँ पर साथ में यहाँ पर फिश के देखेंगे फिश बगेर होती हैं बहुत सारे तो चलो देखतें उनको कांच में रखा हुआ यह अंदर से वहां से आ चुके हैं अभी यहां पर पीछे किला भी है और देख रहा हैं तो चलो चलते हैं फिर यह यह देखो यहां से कितना चलुक दिख रहा है तब ही रिवर का साथ में यह पहार के उपर है देखो पीछे किला यह भी किला बहुत बड़ा किला पर इसके अंदर पता नहीं जाने देते हैं यह कोई पता नहीं पीछे जो तबी रिवर है वो कितना ही अच्छा लुग दिख रहा है जब बारिश होती है बारिश वालो दिन पानी इतना तकड़ा आता है बहुत हाई लेवल पर आजाता है और इते को पीछे जम्मू है जो ज कितना आता है यह जईडिए है कि एड़ी है एड़ी है यह है गोल्ड फिश देखो गोल्ड कलर की गोल्ड फिश नाम दिया हुए कि इतनी अच्छे लग जग जब यहां पर दो तीन यहां पर भी हैं यह है फिश बाइट फिश एज़ देखो इतनी सारी बाइट बाइट कोई यह देखो इसको लगड़ा जैसे में कुछ इसको खाने को दूदू पर यहां पर तो कांच बंद है यह देखो यह लग रही अच्छे कुछ मेरे से मांग रही शायद कहने के लिए ग्रीन टैरो मुझे लग रहा था बो भी यह यहां पर शार्क ब्लैक शार्क छोटी चोटी चोटी शोटी शार्क ब्लैक मुझे लग रहा था यहां पर नहीं होगे शायद पर यह यहां पर दूमोजूद यह देखो यह कूंसी पिश है अलगी ताइप की दिख रही है यह देखो क्या ही अलगी टाइप की फिशे ए मैंने पहली बार देखी हैं झाओ यह देखो बहुत ही अलग है यह सबसे अलग है यह बलैक लगते हैं तर्टल यह देखो ट्रटल क्या ही मस्त तेहरा पानी में ओ भाई साब इदर देख थोड़ा सेलफी देदे अपनी यह दो तो यहां पर जितनी में सारे इनमें सारे में फीश है कुछ कोई सार के कोई कुछ है चलो एक एक करके सारी दिखाता हूं मापू को वहां तक लाश्ट तक यहां से लेकर वह लाश्ट तक दिखाता हूं यह देखो तो सबसे पहले फस्ति नंबर की फिश को देखनें में नगा तो बड़ए गुसल रखली है डेखो कि इतना घुशा रहा जासे पीशे पर तगड़ी है देखरेंगा इसमेरी भी शैडव आ रही है पीछे मैंने पून पकड़ा हुआ है कि इस पर कितना अच्छा लग रहा है ना यह सबसे खतरनाक मशियों की अव सबसे खतरनाक जयां इसको शार्क कितनी बेंजर लग रही है देखने में फरे इस पानी के जो बलून इसे के बज़े से लिख रहे है इसको देखुआ और बाइट अब्लाक शार्क एव तहो बहुत ही खतरनाक शार्क होती है व्यंग वैसली यही देखने आयज था। यहां पर या भी है यहां पर फुर बढ़ी है थोड़ीे सकूर, यह बेधितन है, इस हुँआ च्होटी है यह वह क्षाने पीने का सारा कुछ बिविस्थे यहां पर यह लुग जहांता है। पर उपर पानी जर रहा है वहां पर कितनी सारी इसार करें कितनी से बुबदयों परने फि su तो आलमॉस मैंने साहने दिखाँ दिए यहां पर पीछे मश्ली में है ऑगर है और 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 वह दिखा दिविए और हम जब आगे दिखाथ dark चलो यहां पर भूखने के लिए शायद पीछे है यह ऐसे ही लुक देखने के लिए देखो बाई यह मचली गया इतनी बड़ी मैकसिमम 20 किलो की होगी देख रहे हूं यह देखो यह बोग मचली है जो जादतर तीबी में देखा है मैंने जो पाल के रखते है उसमें मचली का एक का अच्छा होता है गोल सा उसमें पाल के रखते है वह है जादतर मैंने इसी की तरह लग दीए एक और है यहां पर यह देखो बिलकुल आज से जो पाल के रखते है यह दो यह वाली जो छोटे दूसमें रखते वह हैं बड़ी अलग चीच के मचली आलग तरीकी की देखो है है को छोटी आज पर है इसमें डीजाईन कितना तवरा है विसमें जैवरा कटिंग है एले इस नहीं देख रहे हैं कि है शाममद यह नहीं देखर हैं सामने देखो कि आप आए कभी वहत ही अच्छे अच्छे देखर हैं निको ए एक चोटी सी इह बहुत अच्छी है और बह पहन के जाते हैं सकर्सक्राइद को बेसिंद की एक सब्रकिर में था नीचे तक हिसने प्रम पहने तक को सब्सक्राइब और भी जो शंक होते हैं पठर बगेर सारे दिखातों बारी बारी देखो यह है शंक शंक ए छोटे चोटे जो समुन मिलते हैं इस देखो ऊपर भी यह बड़े हैं पधर होते हैं यह च्छांक की तरह लग रहा है में पर यहां पर है कुछ यह पथर वह शांके के जो पथर हो तया में यह है तो फक्तिक हाथ तीन लेका को समथा से यहां से भी को अहीं तो यहां पर मैं आ चुका हूँ जो पाने में रख्शों गे मरे हुए जानवर बहुत सारे चानच के इंदे गिलास होने रख्थ हुए परिवार रखता हुए महंडप यह लगी महंड़क दिदीन लुक्त है कि पूरी प्रिजाति भी अच दिखर सबसे बड़ा मेंडप आप सारी महंडग कर भी है तो यहां पे स्टार इट लगा कितनी सारी यहां पर आरा है अलग अलग बराइटी की यह पता नहीं क्या है जैबल मोरी इल इसका मुह पता नहीं किदर है तो पूँच किदर है कितनी सारी यह सांप की तरह कुछ अगोख भी आप देकर के मैं परिशान हो गया कितना सारी वरायपिकी पिच्छ रख्ड्जवर्क एधेखों कि बहुत अलग अलग वरायपि कुछ इस में तो है और नहीं सारी शच्ग नहीं पुरी हड़दी रख्यों कि इसकी यह फाली लग ड़ती काली यह यह भी इह व सन् इसको मुझे लगते हैं किसी कैमीकल में रखा ह confession किसा लाइस गाले नहीं होता है जैसे बंदे की की बोडि को भी रहे देखो एसे बोडी को एसतो इसते को इन की बड़ी को ऑप कि थो वह कंछ शोडी को पही ऑसला कर आपको यह तो यह सब से फेवरेट मेरा शी होर्स तो दोस्तों आप मैं दिखाता हूं आपको सबसे बहुत ही अच्छे चीज क्योंकि हम छोटे में बहुत ज़्यादा उसका पेंटिंग बनाते थे सरहुच्या कराते थे गुड भी लेते थे आज इसको दिखाता हूं तो यह देखो यह है वह चीज सी होर्स इसको सी होर्स बोलते हैं पानी में समुंद्री गोड़ा बहुत ही अच्छा दिख रहा है लोक इदे को पास देखो बिल्कुल हम लोग छोटे में इसकी बड़ी मतलब पिक्चर बनाते रहते थे आज देख भी लिया मतलब असली नहीं मरा हुए यह जिंदा नहीं है किसी केमिकल में ताकि इसका जो सरीर है गले ना इसलिए सारे जितने भी है ना यह जितने भी है सारे यह केमिकल में रखे हुए हैं पर पता नहीं कौन सा केमिकल है पर जितने भी कोई केमिकल में रखे हुए ताकि इनका बोड़ी डैमेज नहों जैसी है बैसी की बैसी रहे छलो फिर अब चलते बाहर आप जलते हम बाहर बहुत कुछ देख लिया है अब चलते हैं बाहर के लिए तो बताना कैसा लगा एक्योरियम फिश अक्यूरियम यह और इसकी मतलब की exit गेट है यहां से हम लोग आ चुके हैं बाहर के लिए एक फिश टाइप गी तरह बनायोगा देखो यह उसकी पूछ अब बाहर आचुके हम लोग बहां से अंडर गे थे दिखा दे उक बार ओ जो मूह दिख रहा ना बहां से अंडर गे थे यहां से यहां से बाहर आई चलते हैं तो दोस्तों मैंने आपको जितना है सारफ पूरा म्यूजिम दिखा दिया है इलाच्ट ह इसके बाद हम बहुत और नहीं चोटा चोटा जो सम्मुन्ट की जीतनी मी चीज mixed समुझ कि जितनी भी चीज़ हो सारा कुछ इसमें एविलेबल है हर एक चीज कोई होगी जो मतलब सार एक चीज एविलेबल मेरे को तो बहुत से नाम भी पता नहीं जो कितने सारे किसी का नाम पता है नहीं जो जो मेरे को पता है मैंने बहुत सारा कुछ है इसमें बहुत सारा जम्मू डिस्टिक का म्यूजियम तो बताना क्यासा लगा ब्लॉग और अच्छा लगा तो कमेंट करना लाइक करना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में जब तक के लिए बाई-बाई जैहिंद जैभारत मिलते अगले ब्लॉग